नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। हमें बहुत सारी माताओं से एक प्रश्न प्राप्त हुआ है और प्रश्न ये कि गुरुजी Saggy Breast के लिए हमें क्या करना चाहिए। नवरात्र चल रहे हैं और संडे विद आचार्य प्रतिष्ठा में हमने सोचा कि क्यों नहीं हम इस ही प्रश्न को लें जो हमारी मातृशक्ति से जुड़ा हुआ है। हम आज उन क्रियाओं का अभ्यास करेंगे जो आपको Saggy Breast की प्रॉब्लम जो है उससे तो बाहर निकालेंगी निकालेंगी, लेकिन एक चीज समझ लीजिए, वो ये कि आप हर रूप में सुंदर हैं। अगर आपके आसपास कोई है जो आपको ये कहते हैं कि आप खूबसूरत नहीं हैं, आपका शरीर सुडौल नहीं है, आप अच्छी नहीं दिखती हैं, तो उनकी बात को मत मानिए, क्योंकि परमात्मा का वास आपके भीतर है। कोई भी अगर आपके भीतर नेगेटिविटी लाने की कोशिश कर रहा है तो उसे गुड बाय कहिए, ना कि अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को। तो आप जैसी हैं बहुत सुंदर हैं, बहुत प्यारी हैं, भले ही आपके लंबे बाल हैं या छोटे, भले ही आपके फेशियल हेयर हैं या नहीं हैं, भले ही आप गोरे हैं या काले हैं, भले ही आप मोटे हैं या पतले हैं, आप परमात्मा की कृति हैं और आप सबसे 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 सुंदर हैं। पर यह भी सत्य है कि जब तक योग है तब तक हम अपनी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। उम्र के साथ साथ आपकी ब्रेस्ट का सैगी हो जाना, ढीला हो जाना और भी कॉमन हो जाता है। ऐसे में क्या योगाभ्यास करते हैं वो समझेंगे और अंत में ये भी समझेंगे कि क्या ऐसे प्राकृतिक तरीके हो सकते हैं, क्या ऐसे नेचुरल वेज हो सकते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी इस समस्या को दूर कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए, विरेचन गति तो आप सब जानते हैं, वो तो हमको रोज करनी ही करनी चाहिए, लेकिन अब विरेचन के बाद सीधे खड़े होकर के करेंगे ताड़ासन का अभ्यास। खड़े होकर के करेंगे ताड़ासन का अभ्यास। और ताड़ासन के लिए देखिए, समझिए, जितनी भी स्ट्रेचिंग, बैकवर्ड बेंडिंग्स जिसमें हमारा शरीर में खिंचाव आए, वो अभ्यास हमें इस समस्या के लिए करने हैं। तो ताड़ासन के लिए एड़ी पंजे मिला करके खड़े होंगे, फिंगर्स को इंटरलॉक करके सीने के सामने टिका देंगे। सांस भरते हुए हाथों को ऊपर ले जाना और अपने पूरे शरीर को अपने पंजों पर बैलेंस करना है, यानी अपनी हील्स को उठा देना है। यथा सामर्थ्य रुकना, जितना संभव हो अपनी पूरी बॉडी को ऊपर की तरफ स्ट्रेच करेंगे। यथा सामर्थ्य रुकेंगे यहाँ, hold your breath inside, hold this stretched position और फिर सांस छोड़ते हुए हाथों को वापस ले आएंगे, पैरों को खोल देंगे, हाथों को आपस में मिला लेंगे, शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे। ताड़ासन का अभ्यास आप 3 से 5 बार कर सकते हैं। ये हमने एक बार किया। इसके बाद यहीं खड़े खड़े हम लेंगे अर्ध चक्रासन का अभ्यास। हम आपको थोड़ा साइड से दिखाएंगे, थोड़ा आगे होकर के दिखाएंगे। आप देखिए कैसे करना है। अर्ध चक्रासन के लिए ऐसे हम सीधे खड़े हैं और हम दोनों पैरों के बीच में इतना गैप दे देंगे जितना आपका शोल्डर विड्थ गैप है। तो हम साइड से आपको दिखा रहे हैं, इस स्थिति में खड़े हो जाना। आप देख पा रहे हैं हमारी कमर बिल्कुल सीधी है।
पेट अंदर खिंचा हुआ, सीना उन्नत, इस स्थिति में रहना और साइड्स में अपने वेस्ट पर हाथों को टिका लेंगे, उंगलियां आगे की तरफ, अंगूठा पीछे की तरफ। सांस भरते हुए पीछे की ओर कैसे बेंड करना है, इसके दो वेरिएशंस है, दोनों को समझिए। पहले हम अपनी एल्बोज को पीछे ले जाते हैं। जब एल्बोज को एज if हम अपने कोहनियों को आपस में मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा करते समय आप कंधों के पीछे खिंचाव को अनुभव करेंगे और सीने पर खिंचाव को अनुभव करेंगे। इस स्थिति में आना और गर्दन को पीछे ले जाना, सांस भरते हुए यथा सामर्थ्य रुके, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाए। एक बार और देखिए, इनहेल, एक्सहेल। ऐसा आप पांच बार करेंगे। फिर इसका दूसरा वेरिएशन हम लेंगे जिसमें हिप्स को आगे पुश करेंगे और यथा सामर्थ्य पीछे झुकना है। ये जो पहला वेरिएशन हमने अभी अभी किया ये सभी कर सकते हैं, लेकिन जो दूसरा वेरिएशन है वो लोअर बैक पेन वाले पेशेंट्स नहीं करेंगे, बाकी सब कर सकते हैं। तो सांस भरते हुए, सांस छोड़ते हुए वापस, फिर से सांस भरते हुए पीछे बेंड करना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। पांच बार इसका अभ्यास करेंगे। फिर इसका काउंटर पोज, यानी इसी स्थिति में बस आगे झुक गए, कमर को ढीला छोड़ दिया, खोपड़ी को ढीला छोड़ दिया, रक्त के प्रवाह को खोपड़ी की तरफ बहने दें। थोड़ी देर यहाँ रुकें, वापस आ जाएं। ये किया हमने दूसरा अभ्यास। और अब तीसरा अभ्यास हम करेंगे धरती पर, मैट पर बैठ करके। तो आइए आप अपने आसन में बैठ जाइए। बैठ करके लेंगे उष्ट्रासन का अभ्यास। उष्ट्रासन में भी आप देखेंगे कि आपका जो वक्ष स्थल है उस पर पूरा का पूरा स्ट्रेच पड़ेगा। उष्ट्रासन को कैसे करना है, बहुत मॉडिफाइड कर रहे हैं, मतलब हम एकदम सिंपल जो हर व्यक्ति कर सके, है ना, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप सब योगाभ्यासी हैं, तो वो अभ्यास ले रहे हैं जो निरापद है, जो सब कर सकते हैं। तो वज्रासन में बैठे इस तरह से, एक बार समझ लीजिए वज्रासन कैसे किया। पहले अपने पंजों को मिलाया, एड़ियों को खोल दिया। अब ये खुली हुई एड़ियों पर हमने अपने हिप्स को टिका दिया, इस स्थिति में बैठ गए, कमर सीधी है, ठीक। अब यहां से हम धीरे धीरे अपने हिप्स को उठाएंगे और पूरा शरीर घुटनों पर आ गया, ठीक। अब यहां आप अपनी कमर के साइड में हाथों को टिका करके सांस भरते हुए जितना संभव है उतना पीछे झुकना, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाना। दोबारा दोहराएंगे इसे, इनहेल, एक्सहेल। और फिर वज्रासन में बैठ करके शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे। इसका अभ्यास भी आप तीन से पांच बार कर सकते हैं। प्रत्येक क्रिया के बाद रिलैक्सेशन बहुत जरूरी है। जब इसका पांच बार, तीन से पांच बार आपने अभ्यास कर लिया तो फिर यहीं से गुरु प्रणाम आसन, जिसको शशांक आसन भी कहते हैं, तो वज्रासन में बैठना, हाथों को आपस में मिला देना, मन को शांत रखते हुए सांस भरते हुए हाथों को ऊपर उठाना, चेस्ट पर पूरा एक्सपेंशन फील करेंगे, पूरा स्ट्रेच फील करेंगे। सांस छोड़ते हुए आगे झुकना, पहले lower back, middle back, upper back, अपनी हथेलियों को जमीन से टिका दें। हथेलियों को और घसीटते हुए सामने ले जाना, दोनों कोहनियों को जमीन से टिका देना। कुछ लोग हो सकते हैं यहीं तक कर पाए तो आप यहीं रुक जाइए, ठीक है। जो और आगे जा सकते हैं तो अपने माथे को जमीन से छूना। आप महसूस करेंगे कि आपके दोनों घुटने, यानी घुटने के ऊपर जो आपकी थाइज हैं, वो आपके चेस्ट को टच कर रही हैं। पेट से लेकर चेस्ट तक दबाव को महसूस करना। यथा सामर्थ्य यहाँ रुकेंगे। फिर पहले अपनी एल्बोज को उठाया, माथे को उठाया, दोनों हथेलियों को उठाया, पूरे शरीर को खींच दिया। सांस छोड़ते हुए हाथों को वापस ले आना और फिर रिलैक्स, प्रयत्न शैथिल्यम, एब्सोल्यूट रिलैक्सेशन। इसका अभ्यास भी हम तीन से पांच बार करेंगे। यहां से फिर हम लेट जाते हैं कमर के बल, और कमर के बल लेट करके हम लेंगे तान आसन का अभ्यास, यानी पूरे शरीर को खींच देना। इस प्रकार से कमर के बल लेटना, एड़ी पंजे मिले हुए, फिंगर्स को इंटरलॉक करके सीने के सामने टिका देना। सांस भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर ले जाना और यहां पर देखिए आप महत्वपूर्ण पार्ट है, पंजों को नीचे की ओर खींचना, हथेलियों को ऊपर की ओर खींचना। अब पेट पर, सीने पर, पूरे वक्ष स्थल पर आप खिंचाव को अनुभव करेंगे, उसको फील कीजिए। कमर पर भी आपको स्ट्रेच फील होगा, उसको महसूस करें। और फिर सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को वापस ले आना, पैरों को खोल देना, शरीर को ढीला छोड़ देना। प्रयत्न शैथिल्यम, एब्सोल्यूट रिलैक्सेशन। ये हुआ तानासन का एक अभ्यास, आप इसको पांच बार तक रिपीट कर सकते हैं। फिर अपने पेट के बल लेट जाना और पेट के बल लेट करके अपनी ठुड्डी को, चिन को जमीन से टिका देना, हथेलियां जमीन पे, दोनों कोहनियां जमीन पे, ठीक। और आपके पंजे, एड़ी पंजे मिले हुए सांप की पूंछ की तरह। अब यहाँ से सांस भरते हुए चेहरा उठाना, सीना उठाना और हथेलियों को थोड़ा आगे लाएंगे, सुगम सर्पासन, यानी इसमें हमारा पेट पर प्रभाव नहीं महसूस करना, हथेलियों पर, और सीने का पूरा एक्सपेंशन।
चेस्ट एरिया को पूरा खींचने दें, सांस छोड़ते हुए वापस आ जाएं। फिर से सांस भरते हुए ऊपर उठना, सांस छोड़ते हुए वापस दोनों हथेलियों को आपस में मिला लेना, पैरों को खोल देना, शरीर को ढीला छोड़ देना। ये भी आप तीन से पांच बार कर सकते हैं। फिर वापस कैसे आएंगे हम? दोनों हथेलियां जमीन पर, सांस भरते हुए सीना ऊंचा, चेहरा ऊंचा, कमर तक पूरे शरीर को उठा देना, पीछे बेंड करना और फिर अपने हिप्स को पीछे की तरफ पुल करते हुए फिर से शशांक आसन की स्थिति में आ जाना, वज्रासन में बैठ जाना। पूरे शरीर को ढीला छोड़ देंगे, प्रयत्न शैथिल्य। अब यहाँ पर जाने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान आपको ज़रूर रखना है। क्या है वो चीज़ें? पहली चीज़ जो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है वो ये कि हमें जब आप नहाने जाते हैं, है ना, प्रतिदिन नहाते हैं, तो जब नहाने जाते हैं तो अपनी हथेलियों को अच्छे से साफ कीजिए और हथेलियों में नारियल का तेल लीजिए और नारियल का तेल लेकर के आपको अपने ब्रेस्ट पर मसाज करना है। यानी पहले हम चक्राकार मसाज देंगे, लेकिन मसाज करने का मतलब बहुत कड़े हाथ से मसाज नहीं करना है, बहुत सॉफ्ट हाथ से मसाज करना है, बहुत कंफर्टेबली। तो लगभग समझ लीजिए दस बार आपने चक्राकार मसाज दिया। उसके बाद नीचे से ऊपर की तरफ हमें मसाज देना है, पहले एक ब्रेस्ट को, फिर दूसरी ब्रेस्ट को। ये दो काम आप प्रतिदिन स्नान से पहले करें। अपनी डाइट में पानी को ऐड कीजिए। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़, जो saggy breast की प्रॉब्लम मोस्टली किन महिलाओं को होती है, जो तामसिक भोजन करती हैं, यानी ऐसा भोजन जो आपकी स्किन को लूज कर देता है। हमें सात्विक आहार लेना है, फ्रेश फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स, दूध, पनीर, दही, इनका सेवन कीजिए। बहुत मसालेदार भोजन का सेवन मत कीजिए। और जो अक्सर ऐसे झुकी हुई रहती हैं, तो याद रखिए परमात्मा, जब हम अपनी प्यूबर्टी एज में होते हैं ना, ग्रोइंग एज में होते हैं, तो अक्सर जब हमारी बॉडी डेवलप कर रही होती है तो बच्चियों में एक चीज़ हमने बड़ी आम देखी, बच्चियां ऐसे झुक जाती हैं, उनको एक कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि देखो क्योंकि I am growing तो मैं ऐसे रहूं, बस यहाँ से समस्या शुरू हो जाती है। और ये सिर्फ आपकी saggy breast की प्रॉब्लम ही नहीं, बढ़ के आपकी चेस्ट की प्रॉब्लम, आपके रेस्पिरेशन की प्रॉब्लम, बढ़ते बढ़ते आपके हार्ट की प्रॉब्लम बन जाता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना। हमेशा याद रहे, सीना ऊंचा, पेट खिंचा हुआ, इस ही पॉस्चर को हमें होल्ड करना है। थोड़ा समय लगेगा, अभी आज सुनेंगे वीडियो, आहा हा अब तो हाँ गुरुजी ने बताया था तो अब हम सीधा रहेंगे, फिर थोड़े दिन बाद ढीले शरीर के साथ हो जाएंगे। नहीं, बार बार अपने आप को रिमाइंड कराना है, नहीं जब भी मुझे याद आ रहा है मैं फिर से सीधा हो जा रहा हूँ, तो अपनी कमर को सीधा रखना है। बस इन छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखिए, हमारा कार्यक्रम देखते रहिए। आप सबके लिए शुभकामनाएं, शुभाशीष, आशीर्वाद। खुश रहें। हरिओम।